नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar और आपके साथ मैं अमन कुमार। तीन दिवसीय दौरे पे राष्ट्रपति ramnath kovind Patna पहुंच रहे हैं। आज उनका आगमन है। थोड़ी देर में वो पटना के हवाई अड्डे से निकलेंगे और सीधे राजभवन जाएंगे। अभी मेरी मौजूदगी पटना के विधानसभा के बाहर की है। तस्वीरें मैं विधानसभा की तैयारियों का दिखा रहा हूं, किस तरीके से bihar vidhansabha की तैयारियां हो रही है वो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए, फूलों की सजावट की जा रही है। कल bihar vidhansabha के शताब्दी समारोह है, उसको लेके पहले से जो तैयारियां हैं वो किया जा रहा है। राष्ट्रपति ramnath kovind का भी यहाँ आगमन है, शताब्दी समारोह के कार्यक्रम में शामिल होंगे। वहीं शताब्दी स्मृति स्तंभ का भी शिलान्यास करेंगे, वहीं पवित्र बोधि वृक्ष का पौधारोपण भी करेंगे। तस्वीरें ये bihar vidhansabha गेट के बाहर की, जहां पे फूलों से डेकोरेटिंग किया जा रहा है। तमाम दोनों तरफ की बात कर लूं, दोनों तरफ डेकोरेटिंग किया जा रहा है। वहीं एक गेट भी बनाया गया है, देख सकते हैं bihar vidhansabha का जो गेट पहले से बना हुआ है उसी गेट के मद्देनजर एक और गेट भी बनाया गया है। दोनों का जो यूं कहूं कि दोनों का जो साइज है, जो गेट का द्वार है वो बराबर का है और यहाँ पे सीसीटीवी कैमरा भी लगाया गया है। तमाम जो सुरक्षा व्यवस्था है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। अगर राजधानी पटना की बात करूँ तो राजधानी पटना को भी पूरी तरह से पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है, क्योंकि किसी भी तरीके का कोई चूक बिहार सरकार नहीं करना चाहती है, क्योंकि ramnath kovind तीन दिवसीय दौरे पे हैं, जहां पे वो राज्यपाल फागू चौहान से अभी मुलाकात करेंगे और वहीं पे उनका राजभवन में भी कार्यक्रम है। उसके बाद कल शताब्दी समारोह में भी शिरकत करेंगे। शिरकत करने की जो पहले की जो तैयारियां हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए तस्वीरें ये bihar vidhansabha की है, जहां पे फूलों से पूरी तरह से डेकोरेटिंग किया जा रहा है और लगातार जो तैयारियां हैं वो की जा रही थी। का बीते दिनों लगातार तैयारियां में लोग लगे हुए थे, क्योंकि राष्ट्रपति का आगमन है, कल शताब्दी समारोह है। और देखिए यहाँ पे पोस्टर भी लगाया गया है, bihar vidhansabha भवन शताब्दी वर्ष समारोह, भारत के माननीय राष्ट्रपति श्री ramnath kovind द्वारा शताब्दी स्मृति स्तंभ का शिलान्यास, पवित्र बोधि वृक्ष का पौधारोपण तथा सदन में विमर्श ही संसदीय प्रणाली का मूल्य है विषय पर व्याख्यान। उनका संबोधन भी होगा। कल सुबह 10 बजे वो पहुंचेंगे bihar vidhansabha परिसर में और bihar vidhansabha के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा भी रहेंगे। और अंदर की तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ, अंदर क्या कुछ तैयारियां हैं वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। किस तरीके से देख सकते हैं पूरी तरह से ये जो ग्राउंड है bihar vidhansabha का वो पूरी तरह से पंडाल में तब्दील कर दिया गया है। तमाम जो सांस्कृतिक कार्यक्रम है उसकी भी तैयारियां की गई है।
जो तस्वीर है वो मैं आपको देख पास करो। तो देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरह से पंडाल बना दिया गया है। यहाँ पे कई सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। जो तैयारियां हैं वो पूरी तरह से कर दी गई है, लगभग ऑलमोस्ट तैयारी कर दी। और देख सकते हैं तमाम जो फूलों का गुलदस्ता भी लगाया गया है और जो सुंदरता है वो bihar vidhansabha की बढ़ा दी गई है। और कल इसकी शताब्दी समारोह है, ramnath kovind खुद शिरकत करेंगे, संबोधन भी करेंगे और तमाम जो bihar के जो नेता हैं वो भी मौजूद रहेंगे। bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, ये सभी की मौजूदगी यहाँ पे रहेगी। और कल इसकी शताब्दी समारोह में ramnath kovind शिरकत करेंगे। इस शिरकत करने के पहले की तैयारियां थी और इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देते रहेगा। अभी के लिए इतना ही।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।